नमस्कार, मैं राजमोहन, आप देख रहे हैं Bihari news. bihar का 11 अगस्त का कोरोना अपडेट bihar स्वास्थ्य विभाग ने जारी कर दिया है। आंकड़े जो उन्होंने जारी किए हैं वो आंकड़े काफी डरावने हैं, क्योंकि पहली बार बिहार में एक दिन में कोरोना के नए संक्रमित मरीजों का आंकड़ा 4000 को पार कर गया है। जी हां, पिछले 24 घंटे में बिहार में जो नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं उनकी संख्या है 4071। इसके साथ ही बिहार में कोरोना के कुल संक्रमित मरीजों की संख्या पहुंच गई है छियासी हजार आठ सौ बारह पर। लेकिन आज स्कूल आंकड़े को स्वास्थ्य विभाग ने नहीं बताया है, उसकी जगह पर यह बताया है कि कितने केसेस अभी एक्टिव हैं। तो मैं आपको बता देता हूं कि पूरे बिहार में अभी बत्तीस हजार दो सौ बाईस केस आज के आंकड़े को जोड़कर एक्टिव हैं। तो बिहार में कल जहां कोरोना के मामले मिलने में थोड़ी गिरावट देखी गई थी, आज उससे ज्यादा की बढ़ोतरी देखी गई है। एक नजर डाल लीजिए कि किस जिले से कितने नए संक्रमित मिले हैं, क्योंकि आंकड़ा आज का ज्यादा है, तो नजर जरूर डाल लीजिए कि किस जिले से कितने मरीज पिछले 24 घंटे में सामने आए हैं। अररिया 123, अरवल 34, औरंगाबाद 64, बांका उनचालीस, बेगूसराय 225, भागलपुर एक सौ पंचानवे, भोजपुर अठहत्तर, बक्सर एक सौ बासठ, दरभंगा 36, ईस्ट चंपारण 208, गया एक सौ बहत्तर, गोपालगंज बहत्तर, जमुई 36, जहानाबाद संतावन, कैमूर 16, कटिहार एक सौ चौंसठ, खगड़िया 44, किशनगंज तिरासी, लखीसराय पचहत्तर, मधेपुरा तिहत्तर, मधुबनी एक सौ तैंतालीस, मुंगेर तिरासी, मुजफ्फरपुर एक सौ चौबीस, नालंदा अंठानवे, नवादा 40, पटना पाँच सौ बावन, पूर्णिया एक सौ उन्नीस, रोहतास एक सौ इक्कीस, सहरसा इक्यानवे, समस्तीपुर एक सौ सत्रह, सारण एक सौ छह, शेखपुरा छियालीस, शिवहर बाईस, सीतामढ़ी चौंसठ, सिवान चौरानवे, सुपौल छिहत्तर, वैशाली एक सौ तीन, वेस्ट चंपारण एक सौ बारह। इस तरह पिछले 24 घंटे में रिकॉर्ड तोड़ चार हजार इकहत्तर मरीज मिले हैं। बिहार में यह पहली बार हुआ है कि मामला 4000 से ज्यादा आया है और बिहार में यह भी पहली बार हुआ है कि 15 जिले ऐसे हैं जिनमें 24 घंटे में मामले 100 से ज्यादा आए हैं, जिनमें पटना में 500 से ज्यादा आए हैं, तो बेगूसराय और ईस्ट चंपारण में 200 से ज्यादा आए हैं। इसके अलावा बिहार में मात्र 3 ही ऐसे जिले हैं, बिहार में 38 जिले हैं, उनमें से मात्र 3 ऐसे जिले हैं जहां मामला 1000 के नीचे है।
अरवल, कैमूर और शिवहर, यही तीन जिले हैं जहां मामला 1000 के नीचे है। लेकिन जिस रफ्तार से मामले लगातार बढ़ रहे हैं, जल्द ही एक दो दिन में यह भी हजार को पार कर लेंगे। अब जरा बात करते हैं टेस्टिंग की, तो टेस्टिंग बिहार में पचहत्तर हजार से ज्यादा हो रही है, लेकिन आंकड़ों में गिरावट नहीं आ रही है। जो आंकड़े कल गिरे थे एक हज़ार, उनमें फिर से आज एक हज़ार से ज़्यादा की बढ़ोतरी देख ली गई है। यानी यह बिल्कुल नहीं कहा जा सकता है कि बिहार में कोरोना के मिलने की संख्या पर कोई ब्रेक लगा है, क्योंकि जब तक आंकड़े आपके चार हज़ार से ज़्यादा के आ रहे हो, उसमें यह कतई आप नहीं कह सकते हैं कि आपके यहाँ कोरोना के मिलने की रफ्तार में किसी भी प्रकार की गति कमज़ोर हुई है या गति धीमी हुई है। ये कह सकते हैं कि पीछे जो आंकड़े लगातार मिल रहे थे उसकी तुलना में आप तुलना करेंगे तो आपको थोड़े कम नजर आएंगे, लेकिन 4000 का आंकड़ा एक दिन में कम नहीं होता है। रिकवरी रेट की बात करें तो पैंसठ से छियासठ प्रतिशत के बीच में है बिहार का रिकवरी रेट। वहीं देश का रिकवरी रेट अब उनहत्तर प्रतिशत को पार कर गया, यानी राष्ट्रीय औसत अब उनहत्तर प्रतिशत से ज्यादा का है रिकवरी रेट का, बिहार का पैंसठ से छियासठ प्रतिशत के बीच का है। तो रिकवरी रेट भी बिहार का भी उतना अच्छा नहीं है जितना कि राष्ट्रीय औसत का है। तो इस पर नजर रखना होगा आपको, बिहार सरकार को, प्रशासन को, स्वास्थ्य विभाग को। फिलहाल बिहार में कोरोना का चयन लगातार बढ़ते जा रहा है और रुकने का फिलहाल कोई नाम लेता नहीं दिख रहा है। तो खबरों में बने रहने के लिए देखते रहिए Bihari news. धन्यवाद।